जर्नलिजम की शुरुवात 1978 में कि 40 साल उरे किये दमकिया नहीं नहीं है गालिया भी नहीं नहीं है जान जाने का खत्रा भी नया नहीं है लेकिन मैंने अपने 40 साल की पत्रकारिता में इतना खराब इतना जहरीला माहोल कभी नहीं देखा कभी नहीं देखा मुझ पर पहला उमला 1979 में हुआ दुसरा 1991 में हुआ तिसरा बाबरी मचिद गिरने के बाद 1993 में हुआ और आखरी हमला मेरे आफिस पर जब मैं आबियन लुकमत का संपादक था 2009 में हुआ था इस देश में 2010 के बाद मैं 2010 इसके लिए कह रहा हूँ कि 2010 में मैं इस तोशल मीडिया पर आ गया हुआ 2010 के पहले जो हो रहा था गालिया मिल रही थी दंकिया मिल रही थी लोग हम जो लिखते थे उसके उपर नाराज भी होते थे और कही आफिस में गुसकर पिट्टे भी थे 2010 के बाद सोशल मीडिया आने के बाद इन सारी चीजों को एक लेजिटमिसी मिली है इनको मारने की जुरूरत नहीं है इनका पहले चारी त्रेहनन कर दो करेक्टर ऐसेसेनेशन कर दो फिर भी टिके रहते हैं तो फिर इनको मार दो ऐसेसेनेशन कर दो ये स्ट्रेटीजी है आप ध्यान में रखिए ये स्ट्रेटीजी आप मोदी जी के बात करते हैं मैं मानता हूँ देश के सबसे खराब प्रधानमंत्री ये है जिन्होंने देश का माहोल बिगाड़ा और जहरीला माहोल बनाने में इनका योगदान सबसे बड़ा है लेकिन मैंने ऐसे मोदी जी का अनुभव मेरे राज्यम में किया है दुसरे पार्टियों में किया है जो पार्टियों में नहीं है और आतंकवादी संगटिन चलाते हैं उनसे भी मैंने ये अनुभव लिया है मैं आपको बात बताऊंगा हमेशा बात होती है पिछले चार पास सालों से दाबोलकर पांसरे कलबुर्गी और गवरी लंकेश के मर्डर की गवरी तो हमारे जैसे ही जर्नलिस्त थी लेकिन जो संगटन इन सारे मर्डर्स के पीछे है उस सनातन संगटन के ट्रोलिंग का गालियों का धमकियों का पहला अनुभव मैंने 2012 में लिया उसके पहले जो हमले हुए थे तो हमारे दोस्ट जो है शिवसेना में वो करते थे जब ये अनुभव मैंने लेना शुरू किया मैं आईबियन लुखमत में था टीवी शो रोच करता था तब डॉक्टर डाबहुल कर जिन्दा थे वो मेरे शो में आते थे सनातन वाले आते थे बहस होती थी एक दिन सनातन वाले कुछ गलत बात कहने लगे तो एंकर का ये करतवे है कि गलत जो बात कह रहा है या सब्जेक्ट से जो दूर भाग रहा है उसको रोके मैंने उनको रोक लिया तो सनातन के प्रवक्ता बहुती भढ़क गए और प्रोग्राम छोड़कर चले गए दूसरे दिन ये मेरा ट्रोलिंग का पहला अनुबह था और जो सोशल मीडिया के जरिये नहीं आया है दूसरे दिन उनका जो अकबार है सनातन प्रवाद वो बड़ी गंदी गंदी बाते रोज चापता है सरकार कुछ कारवाई नहीं करती उसमें मेरा फोन नबर इन्हों ने चाप दिया उसके बाद लगातार एक महिना मुझे रोज सुबह से चाम तक रात तक फोन आते थे गाली आती थी एसे मेस आते थे एक महिना ये ट्रोलिंग चलता रहा तो ट्रोलिंग सिर्फ राजनेतिक पार्टिया करती है ऐसा आप मत मानिए ट्रोलिंग का तरीका जैसे बीजेपी ने अपनाया है वैसे सानातन जैसे आतंकवादी जो संगठ ने उन्होंने भी अपनाया है 2012 से लेकर आज तक मैंने जो अनुबव किया है बीजेपी का अनुबव तो रवीज जी ने आपको बताया मैं आपको कहता हूँ कि रोज आपको गालिया मिलती है नेहाने कुछ अनुबव कहे लेकिन जब ये ये आपको ये हम सब को स्विकार करना होगा जब आपके बारे मे इसे जीज लिखे जाती है एक दिन सोशल में ट्वीटर पर मैंने देखा कि मेरा ही ट्वीट है मेरा ही फोटा है और मैं कह रहा हूँ अगर मोधीजी चुनके आते है तो मैं नंगा गुमूंगा अरे यार मैंने कभी ये ट्वीट किया था मैंने सोचा मैं तो डर गया फिर देखा जो W है दो W को जोड कर एक W बनाया और फेक अकाउंट तयार किया जब जब मैं BJP पर या मोदी जी पर आलोचना करता हूँ तब तब ये ट्वीट बार बार वापस ट्वीटर पर आता है उसके बाद में एक दिन एक ट्वीट आ गया आपने अपने आफिस के किसी लड़की का मॉलेस्टेशन किया है देखो मॉलेस्टेशन जैसी धंकी है रेप जैसी धंकी है हम कितने भी बहादूर हो दर तो लगता है ये क्या आरोप हो रहा है हमारे उपपर ये तो बिल्कुल ही character assassination है हमारे पास और कुछ नहीं हमारी honesty है और character है हमने किसी से पैसा नहीं लिया है और हम समाज को या लोगों को सज बताना चाहते इतना ही चोटा सा काम कर रहे हैं सबसे खराब BJP के ट्रोल है वो तो जहर फाइलाते ही है लेकिन जब आप सोनिया गांधिया राहूल गांधि के आलोचना करते है तब भी आपको गालिया मिलती है आप अन्ना हजारे पर आलोचना किजिए तब भी आपको गालिया मिलती है आप और किसी पर अर्विन के जुरिबाल को क्रिटिसाइज किजिए तब भी आपको गालिया मिलेगी लेकिन सबसे जहरीले टोर टो टो बीजेपी के यह है यह भी सच है तो इस प्रकार के से अगर आपकी बदनामी की जाए तो जैसे रवीश जी ने कहा कि आपके परिवार को क्या लगेगा आपके बच्चों को क्या लगेगा आपके बीवी को क्या लगेगा ये तो हम लोगों पर आलोचना करते हैं गालिया देते हैं समझ में आता है हमें तो आदत हो गई लेकिन ये हमारे परिवार को भी नहीं छोड़ते नवीजी ने इसका अलोगों किया है जब आप आप पर कुछ इसका असर नहीं हो रहा तो आपके बीवी पर लिखेंगे बीवी पर एक दिन किसी ने मुझे कहा ये कहने में भी मुझे शर्म आती है लेकिन किस टाइप का पोलिटिकल कल्चर बना है अपने देश में और पत्रकारों को चुप कराने के लिए मैं आपको बताता हूँ मुझे किसी ने कहा कि आपकी बीवी किसी के साथ सोर रही है ट्वीट किया ट्वीट देखिए रवीजी ट्वीट किया मैं ये मेरे बीवी को दिखा भी नहीं सकता उसको किसी ने टैक किया तो उसके पास गया तो वो मेरे पास आ गई ये क्या हो रहा है उसने मुझे किया आप मुझे रिट्वीट या ट्वीट मत किजिए क्योंकि आप अगर इट्विट करते हो तो बहुत-बहुत गालिया पड़ती इनका प्लान साफ है मैं आपको बताता हूँ BJP हो सनातन हो ये लोग एक तो लोकतंत्र में मानते नहीं और इनकी सत्ता तभी चलेगी जब इस देश का लोकतंत्र मर जाए और लोकतंत्र मरने के लिए जरूरी है कि पत्रकार चूपो पत्रकार सत्य का खोज न करे पत्रकार सज बात न बताए पत्रकार आलोचना न करे मैंने हर पार्टी के आलोचना किये 2014 के पहले हम लोग रोज कांग्रेस के आलोचना करते थे वहां रामलीला मैदान पर अन्ना आजारे बैटे थे, हम वहां से लाइटे इलिकास कर रहे थे, बीजेपी वाले बड़े खुश होते थे, यार रोज कांग्रिस की आलोशन हो रही है, कभी 2G का मामला है, कभी कोल स्कैम का मामला है, दो मैं आपको बताता हूँ, यह जो कल्च अपना प्रधान मंत्री पत का उम्मिद्वार गोशित किया, तब से यह जो कल्चर है, इस प्रकार के ट्रोलिंग का, वो बहुती प्रभावी होगे, सबसे बड़े ट्रोल तो पहले हमारे माली की बन गए, मैं आपको बताता हूँ, यह अलग-अलग जिनका नाम नहीं है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं 2007 से 2014 तक IBM लोकबत का संपादक था, 2007 से 2013 तक मेरे मैनेजिंग डिरेक्टर ने कभी मुझे मेल नहीं लिखा था, मेरे ट्वीट के बारे में, पहली बार 2013 में, रागो भेल जो हमारे मैनेजिंग डिरेक्टर थे, यह भी आना चाहि रेकार्ड पर कौन-कौन क्या कर रहा था, उन्हेंने मुझे बेल लेखा कि आप RSS के बारे में, मोदी जी के बारे में जब ट्वीट करते हो, तो जड़ा सावधानी बरता ही, जो मालिक 2007 से, क्योंकि मेरे एडिटर-in-चीफ, नेटवर्क के एडिटर तो राजदिर सर्दे सही थे, वो रोज मुझे मेरे ट्वीट डेख थे थे, वो कुछ नहीं बोल रहे थे, लेकिन मेरा मैनेजिंग डारेक्टर पहली बार 2013 में मुझे कर रहा है, जब आप मोदी जी पर ट्वीट कर रहे हो, या RSSS पर जरा सावधानी बरता ही, यही मीडिया ओनर से, यही मीडि मंतरी नहीं हुए थे, तब से मोदी जी के खिलाफ न्यूस सेंसर होना शुरू हो गई थी, हमारे नेटवर्क में भी हुई थी, जब सरदार पटेल के स्टैचू का मुवी पूजन हुआ था, तब वहां के जो लोकल जो रहिवासी थे, उन्होंने आंदोलन किया था, नैश जरात में, और हमने ये सारा मामला जो थे, वहां के जो लोक थे, जो एंजियोस थे, इसका विरोध कर रहे थे, ये पूरा हम लोगोंने न्यूस बना कर दिखाया, लेकिन मेरा ही जो नैशनल चैनल दाथ, CNN, IBN, उन्होंने ये नहीं दिखाया, उन्होंने एर ही नहीं किया, तो मोधी जी प्रधाम मंत्री बनने के बाद ये शारी चीज नहीं शुरू हूए है, मोधी जी प्रधाम मंत्री बनने के पहले ही, मोधी जी, क्रोनी कैपिटैलिस्ट और मीडिया का इस देश में एक अपवित्र अलायंस हुआता है, ये आप समझे ज़िए, और इनका लिजाई बन गया है, टेखनीकी बन गया है, कि आप ट्रोल करो, ट्रोल से नहीं डरता है, तो दंकिया दो, दंकियों से नहीं डरता है, तो एक दिन खुन कर दो, मैं आपको बताता हूँ, इतने हमले मैंने देखे हैं, इतने गालिया देखे हैं, मेरा पुलिस पर विश्वास नहीं है, हम कहते हैं हमारा लोग कंद्र पर विश्वास है, एक भी केस में इतने साल में 79 में मेरे पहला हमला हुआ था, एक भी केस में कोई भी हमलावर एरेस्टो करते हैं, बेल मिल जाती है, आज तक किसी को सजा नहीं हुए, आज तक 79 से लेकर आज तक, और तब तो कोई BJP की सरकार नहीं थी तब तो कंग्रेस की सरकार थी लेकिन हमें बात करनी चाहिए इस तरह के अलोगतांत्रिक पॉलिटिकल कल्चर की अगर आप हमलावरों को सजा नहीं देंगे अकलाक का हमलावर हो या फिर पत्रकार का हमलावर हो किसी को भी सजा नहीं मिलेगी तो लोगों तक मेसेज क्या दाता है आप जरा आप जरा इसका विचार खिजी सोच लिजे इसके बारे मैं जो कह रहा हूँ इस सरकार ने इस प्रकार के ट्रोलिंग या धमकिया या इंटिमिडेशन को लेजिटिमसी दी ह जैसे रविजी ने बताया है मोदी जी तो इनको फॉलो करते ही है लेकिन बीजेपी के कैबिनेट के बहुत सारे नेता भी इनको फॉलो करते है और इनको रिट्विट भी करते है गटिया गटिया जो ट्वीटर पर लोग है जो गंदी-गंदी बाते फैलाते है जूट बात बीजेपी के दो स्पोक्सपर्सन जिनको मैंने ब्लॉक किया है क्योंकि एक स्पोक्सपर्सन थी संजु वर्मा नाम की है अभी उन्हें ने तो मुझे लिखा आप पेड जनरलिस्ट है और क्या आप बोलते हैं वो प्रिस्टिट्यूट है अगर आपके पार्टी का ओफिशल स्पोक्सपर्सन अगर जनरलिस्ट पर यह आरोप लगाता है देखो हम आप हमें पेड जनरलिस्ट कहते हैं हम लोगोंने किसी का एक पैसा भी नहीं लिया आज तक यही केरेक्टर हमारी आमानत है और आप कहेंगे सोचल मीडिया पर बीजेपी की स्पोक्सपर्सन मैंने तो उसको ब्लॉक कर दिया पहले-पहले बहुत मुसिबत होती थी बहुत निन नहीं आते ऐसा यह पढ़कर क्योंकि यह अनुबहत तो हम लोग पहली बार कर रहे थे नहा ने कहा आपको अवरतों को किस टाइप से लिखा जाता है वुमन जर्रलिस्ट को तो गंदी गंदी बाते इतनी गंदी बाते लिखी साती है कि हम पढ़ नहीं सकते हैं किस प्रकार का यह कल्चर है इनको आप कह सकते हैं यह एजुकेटर है आप सिर्फ अपने पॉलिटिकल फाइदे के लिए अगर लोगों के बारे में ऐसी चीजे लिख रहे हो तो मैं मानता हूँ आप एजुकेटर भी नहीं है और आप सुसंस्क्रत भी नहीं यह समझ लीजिया लेकिन मैं आपको कहता हूँ किसी ने कहा जान जाने का वक्ता है सचनु जान जाने का वक्ता है पुलिस हमें बचा नहीं सकती जब मैंने सनातन सनातन के लिस्ट पर टार्गेट लिस्ट पर मेरा नाम है ऐसा सब जगा आया न्यूज आई तब पुलिस मेरे घर आई एक बड़े पलिस अफसर ने मुझे फोन किया और कहा देखो आपको प्रोटेक्शन लेना चाहिए मैंने कहा कि देखो प्रोटेक्शन लेके तो कुछ नहीं होगा मेरा पुलिस पर विश्वास ही नहीं है क्योंकि पहले जो हमले हुए है हमले के वक्त हमारे यहां की सिकुरिटी और पुलिस गायब थी मैंने समझ में नहीं आता अगर हमले के वक्त पुलिस नहीं है तुमारी वो सिकुरिटी कैसी करेगी तो मैंने पुलिस को कहा कि मेरा पुलिस पर विश्वास नहीं है मुझे पुलिस सिकुरिटी नहीं चाहिए। उन्हें ने कहा, पुलिस अफिसर ने कहा, कि आप ध्यान में रखिये, कि शिवसेना ने आप पर हमले किये, लेकिन शिवसेना एक पॉलिटिकल पार्टी है, सनातन एक कल्ट है, कल्ट। तो वो किसी दिन आप पर कुछ भी कर सकते है, तो क्या इस देज़ में सवीदान है, कानुन है, मेरा ये सवाल है, आप मुझे प्रोटेक्शन देंगे, एक पॉलिस कॉंस्टेबल या कोई एक पॉलिस अफसर मेरे साथ आ जाएगा, क्या मुझे वो बचा सकता है, आपको एक ऐसा माहोल पैदा करना चाहिए, जिसमें सारे लोगों को, सारे सिटिजन्स को सुरक्षित लगे, एक को, दो को, तीन को प्रोटेक्शन देके, कुछ होगा, इसा मुझे लगता नहीं है, दाभोलकर का खुन हुआ, पांसरे का खुन हुआ, गवरी लंकेश, कलबुर्गी का खुन हुआ, कल किसी का भी हो सकता है, मैं दाभोलकर पांसरे कलबुर्गी और गवरी लंकेश के मर्डर में जिनको एरेस किया है, उनको आगे चलकर सजा होगी, ये विश्वास मुझे नहीं है, क्योंकि सबूत इकटा करने में पुलिस गडबड करती है, बाद में ये लोग छूट जाते हैं, तो इस सिस्टिम पर म मेरा विश्वास नहीं है, एक जमाने में था, पचीस साल पहले, तीस साल पहले, मुझे लगता था, ये सिस्टिम सुद्रेगी, तो क्या करना चाहिए, आखरी मेरा मुद्दा ये है कि क्या करना चाहिए, मैं इस सम्मेलन के जो आयोजक है, उनका अभिनंदन करना चाहता कि इस प्रकार का ये पहला नैशनल कंवेंशन है, इसके पहले हम इखटा होते थे, जब हमला होता है तब या हमला होने के बाद, आपने कंवेंशन हमला होने के पहले लिया, ये अच्छी बात है, मेरी रिक्वेस्ट है आप से, कि आप ऐसे कोई एक सिस्टिम बनाएं, जहा पत्रकारों को सुरक्षित महसुस होगा मुझे मालू मैं आप कोई पुलिस का काम नहीं कर सकते लेकिन अगर किसके उपर हमला होता है तो पुलिस भी ठीक तरह से F.I.R. नहीं लीती बाद में फॉलोप नहीं होता बाद में कोर्ट में जाना पड़ता है मैं आपको बताता हूँ defamation cases ये बड़ा हतियार बन गया है सनातन ने पिछले साल में मेरे ओपर तीन defamation cases किये है हर आर्टिकल के बाद वो defamation case करते है और defamation कहां से? गोवा से क्योंकि उनका headquarter गोवा है इनका मकसद ही है कि defamation case करके आपको परिशांग किया जाए हर बार आपको गोवा जाना पड़ता है हर बार जहां कही case से बना जाना पड़ता है तो एक प्रकार का ये torture है और ये this is abuse of the system लेकिन these people are doing that पत्रकारों को डराने के लिए कानून का इस्तेमाल भी इस तरह से ये लोग करते है इसलिए इन्होंने एक हिंदू विदिध्न परिशब भी बनाई है एक lawyers का संगटन बनाया है जो हिंदूत्व पर विश्वास रखते है मेरा कहना है कि हम जैसे लोगों को एक तो सब को एकठा होना चाहिए युनाइट होना चाहिए एक जमाने में पत्रकारों के संगटन थे हमारे यां Bombay Union of Journalists था हम लोग लड़ते थे रास्ते पर उतरते थे जब बेहार प्रेस भी लाया तब हम लड़े फिर और कुछ आया तो हम रास्ते पर उतर आए आज के जमाने में पत्रकारों के संगटन नहीं रहे Editors Guild तो कुछ काम कहीं नहीं क्योंकि जब कुछ घटना होती है हमें 10 बार Titer लोग लिखना पड़ता है कि Editors Guild का statement कहां है Editors Guild के जो अद्द्यक्षा है वो 10 दिन के बाद statement देते है मुझे लगता है आपका संगटन और CPJ ने मिलकर कुछ करना चाहिए कि इस प्रकार के जो कैसे से हमले के कैसे सो इनका फॉलॉप करने के लिए उस पत्रकार को मदद करनी चाहिए मैं आपको कहता हूँ हम तो शहरवासी पत्रकार है मैं मुंबई से आता हूँ ये लोग दिल्ली से आते है सबसे खराब हलत तो गाओ के पत्रकारों की है उनको तो नोकरी भी पर्मनेंट नहीं है वो तो फ्रीलांसर है हमारे स्टिंगर्स है कही दारू माफिया उनको मार रहा है महाराश्ट की बात में आपको कह रहा हूँ कम से कम 50 से ज़्यादा ऐसे एपिसोर्स हो गए कही रेत माफिया है कही दारू माफिया है कही शुगर माफिया है रूरल एरिया में गाओं में पत्रकारों पर ये लोग हमला करते है पुलिस एफायर भी रजिस्टर नहीं करती क्योंकि ये माफिया कोई पॉलिटिकल लीडर किसी भी पार्टी का हो वो चलाता है इन पत्रकारों के लिए हमें कुछ करना चाहिए हम लोग लड़ सकते हैं शहर में जो पत्रकार हैं हमारे जैसे वो लड़ सकते हैं लोग साथ भी देते हैं और लोग साथ देते हैं इसलिए हम यहां तक आए हैं लेकिन यह गाओ के जो पत्रकार है वो दूर-दूर प्रदेश के जो पत्रकार है उनके लिए हम लोगों को एक जूठ होके कुछ करना चाहिए मरने का तो डर है है, नहीं है, इसा मैं नहीं कुँएगा कभी भी आप मर सकते हैं कभी भी आपको गोली लग सकती है गाली तो छोड़ दीजी लेकिन ये डर है इसलिए हम डरेंगे नहीं क्योंकि हम लोगों के लिए हमारी पत्रकारिता एक सत्य का खोज है और इस खोज के लिए हम हमारी जिंदगी देने के लिए भी तयार है आप हमें मारो कोई नया पत्रकार आके यही काम चेकरेगा जरूर करेगा तो हम ट्रोल से डरते नहीं हम धंकियों से डरते नहीं हम हमले से डरते नहीं हम सिर्फ डरते हैं एक बात से कि जो पत्रकारिता कुछ चंद लोग कर रहे हैं अच्छी पत्रकारिता क्या वो तो मरेगी नहीं धन्यवाई